गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब सकुशल होंगे। हिंदी की ऑनलाइन क्लास में अपना लेसन नंबर वन हो चुका था, आज अपन लेसन नंबर टू करेंगे। और एक बार बता दूँ कि लेसन नंबर वन अपन ने कर लिया था और उसके क्वेश्चन आंसर भी कर लिए थे। तो आई होप आप अपनी सब नोटबुक में सुंदर राइटिंग में कर रहे होंगे। किसी ने नहीं भी किया है तो जो भी जितना होमवर्क आपको ये तो है नहीं कि बहुत ज़्यादा दिया जा रहा है। टाइम टू टाइम अपना होमवर्क रेडी रखें, ठीक है। आज अपना लेसन नंबर टू है, ठीक है। शेखीबाज मक्खी। शेखीबाज का अर्थ वैसे तो देखा जाए तो कि जो खुद की अपने मुँह मियाँ मिट्टू बनना, अर्थात खुद की बड़ाई, खुद की तारीफ खुद करना, कि बहुत ज़्यादा फेंकना। तो ऐसे ही इस पाठ में भी एक मक्खी है, वो जैसे उसको कोई भी मिलता है, बीच में शेर भी रहेगा, उसके बाद लोमड़ी, हाथी, फिर लोमड़ी, ये सब मिलते रहेंगे। उसको अपने आप पे बहुत ही घमंड हो जाता है, ठीक है। तो उसी का इसमें विवरण है, तो बहुत अच्छा लगेगा, थोड़ा इंटरेस्ट के साथ पढ़िए। एक था जंगल, कि एक जंगल था, उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। कि एक जंगल था, उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। इतने में एक मक्खी उड़ती उड़ती वहाँ आ पहुँची। कि वहाँ पे फिर क्या है कि उड़ती उड़ती एक मक्खी आ जाती है। शेर ने दो तीन दिनों से स्नान नहीं किया था, कि शेर दो तीन दिन से नहाया नहीं था, स्नान करना नहीं नहाना, इसलिए मक्खी शेर के कान के एकदम पास बिन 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 करने लगी। कि वो दो तीन दिन से नहाया नहीं था, इस वजह से उस पर ज़्यादा बिन बिन करने लगी। शेर को बहुत मुश्किल से नींद आई थी, कि शेर को बहुत मुश्किल से नींद आना, बहुत ही देरी से ऐसे कि परेशान होके नींद आना, कि बड़ी मुश्किल से उसको नींद आई थी। उसने पंजा उठाया, मक्खी उड़ गई। कि जैसे उसने पंजा उठाया तब तक मक्खी उड़ गई। ले लेकिन फिर से शेर के कान के पास बिन बिन शुरू हो गई। कि दोबारा फिर से क्या हुआ, उसके कान के पास फिर शुरू हुई क्या, बिन बिन बिन। अब शेर को गुस्सा आया। फिर क्या हुआ, शेर को गुस्सा आ गया। कि कहने का मतलब कि एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था, ठीक है। इतने में एक मक्खी उड़ती उड़ती वहाँ पहुँच जाती है। शेर ने दो तीन दिन से स्नान नहीं किया, अर्थात नहाया नहीं था, इसलिए मक्खी शेर के कान के पास आके भिन भिन करने लगी। शेर को बड़ी मुश्किल से तो नींद आई थी, उसने पंजा उठाया, तब तक मक्खी उड़ गई, लेकिन फिर से शेर के कान के पास आके भिन भिन शुरू कर दी। अब शेर को बहुत तेज गुस्सा आ गया। वह दहाड़ा, अरे मक्खी दूर हट, वरना तुझे अभी जान से मार डालूँगा। क्या कहा कि अरे मक्खी दूर हो, नहीं तो अभी तुझे मैं मार डालूँगा। मक्खी ने धीरे से कहा, छी छी, जंगल के राजा के मुँह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है। मक्खी ने क्या कहा कि छी छी, क्या रे जंगल के राजा होके ऐसी भाषा कहीं शोभा नहीं देती कि आप तो जंगल के राजा हो ना, तो आपके मुँह से ऐसी बातें शोभा नहीं देती। शेर का गुस्सा बढ़ गया कि शेर का गुस्सा और ज़्यादा हो गया। उसने कहा, एक तो मुझे सोने नहीं देती, ऊपर से मेरे सामने जवाब देती है कि एक तो तू मुझे सोने नहीं दे रही। उसको बहुत तेज गुस्सा आ जाता है शेर को, और क्या कहा कि एक तो तू मुझे सोने नहीं दे रही, ऊपर से मेरे सामने जवाब देती है, चुप जा, चुप हो जा वरना अभी, कैसे गुस्से में आके बोल रहा है कि या तो तू चुप हो जा वरना अभी। मक्खी बोली, वरना क्या कर लोगे? क्या कहा मक्खी ने कि वरना क्या कर लोगे भाई, तुम क्या कर सकते हो? मैं क्या तुमसे डर जाऊँगी कि मैं क्या तुमसे डरती हूँ? मैं तो तुमसे भी लड़ सकती हूँ कि मैं तुमसे भी लड़ सकती हूँ। हिम्मत हो तो आ जाओ, कि अगर हिम्मत है ना तो आ जाओ, मैं तो आपसे भी लड़ लूँगी। शेर आग बबूला हो उठा। क्या हुआ कि शेर आग बबूला हो गया। उसने कान के पास पंजा मारा। उसने क्या किया, कान के पास पंजा मारा। मक्खी तो उड़ गई पर कान जरा छिल गया। कि मक्खी तो उड़ गई लेकिन उसका कान के पंजे बड़े चुभ नुकीले चुभते हैं ना, तो कान पे क्या हो गया, घाव हो गया, कान पे पंजा मारा, मक्खी तो उड़ गई, कान जरा छिल गया। मक्खी उड़कर शेर की नाक पर बैठी। अब उसके बाद क्या हुआ, मक्खी उड़कर फिर कहाँ बैठी, शेर की नाक पर बैठ गई। तो उसने मक्खी को फिर पंजा मारा, कि शेर ने फिर पंजा मारा, मक्खी फिर उड़ गई, मक्खी दोबारा फिर उड़ गई। अब की बार शेर भी, शेर की नाक छिल गई। अब की बार कहाँ लगी, शेर की नाक छिल गई। मक्खी कभी शेर के माथे पर बैठती, कभी गाल पर, तो कभी गर्दन पर, अर्थात मक्खी कभी कहीं बैठती, कभी कहीं बैठती। शेर पंजा मारता जाता और शेर पंजा मारता जाता, खुद को घायल करता जाता कि पंजा मार, जैसे ही वो पंजा मारता वो घायल हो जाता। मक्खी तो फट से उड़ जाती, कि मक्खी तो झट से उड़ जाती और वो पंजा जैसे ही जहाँ लगता वहीं पे वो शेर घायल हो जाता। अंत में शेर ऊब गया, अर्थात थक गया।
वह बोला, मक्खी बहन, अब मुझे छोड़ो, मैं हारा और तू, तुम जीती, बस। लास्ट में शेर ने क्या कहा कि मक्खी बहन, तू मुझे छोड़ और मैं तो हारा और तू जीत गई, बस अब खुश है। मक्खी घमंड में चूर होकर, क्योंकि उसको ऐसा कह दिया गया ना कि भाई मैं हारा और तुम जीती, तो अब मक्खी में घमंड आ गया। क्या घमंड आया कि मैंने शेर को हरा दिया। मक्खी घमंड में चूर चूर होकर उड़ती उड़ती आगे बढ़ी। सामने एक हाथी मिला। अब मक्खी को क्या मिला? एक हाथी मिला। मक्खी ने कहा, अरे हाथी मुझे प्रणाम कर। मक्खी ने क्या कहा कि हाथी मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा शेर को हराया है। कि मैंने क्या किया, जंगल के राजा शेर को हराया है, इसलिए जंगल में अब मेरा राज चलेगा। तो मेरा अब क्या होगा, जंगल में अब मेरा राज चलेगा। हाथी ने सोचा, इस पागल मक्खी से बहस करने में समय कौन बर्बाद करे। हाथी ने क्या सोचा कि इस पागल मक्खी के साथ कौन बहस करे, कि अपना कौन टाइम वेस्ट करे इसके साथ। उसके बाद फिर हाथी ने सूंड ऊपर उठाकर मक्खी को प्रणाम किया। को सोचा कि इसके साथ कौन टाइम वेस्ट करे, तो उसने क्या किया, अपना सूंड ऊपर उठाकर मक्खी को प्रणाम किया और आगे बढ़ गए, प्रणाम करके आगे चला गया। सामने से आ रही लोमड़ी ने यह सब देखा। वहाँ पे सामने से एक लोमड़ी आ रही थी, वो ये सब कुछ देख रही थी। लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराने लगी। लोमड़ी क्या धीरे धीरे मुस्कुरा रही थी। इतने में मक्खी ने लोमड़ी से कहा, अरे ओ लोमड़ी, चल मुझे प्रणाम कर। मक्खी ने फिर लोमड़ी को भी कहा, क्या कहा कि अरे ओ लोमड़ी, मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा शेर और विशालकाय हाथी को भी हरा दिया है। क्या कहा कि तू भी मुझे प्रणाम कर, क्योंकि तू तो क्या चीज़ है, मैंने तो जंगल के राजा शेर और विशालकाय हाथी को भी हरा दिया, तो तू भी मुझे प्रणाम कर। लोमड़ी ने उसे प्रणाम किया, फिर धीरे से बोली, धन्य हो मक्खी रानी, धन्य हो, धन्य है आपका जीवन और धन्य है आपके माता पिता। मक्खी को लोमड़ी ने क्या कहा कि प्रणाम कर दिया और फिर कह, बोली कि धीरे से बोली कि धन्य हो, कि आप भी धन्य हो, आपका जीवन भी धन्य है और आपके माता पिता भी धन्य हैं। लेकिन मक्खी रानी, उधर वह मकड़ी दिखाई दे रही है ना, वह आपको गाली दे रही थी, उसको जरा खबर लो ना, उसकी जरा खबर लो ना। और लोमड़ी बड़ी चालाक होती है, आपको पता है ना, लोमड़ी बहुत चालाक होती है। तो अब लोमड़ी के माइंड में क्या आया कि इस मक्खी को कैसे भी सबक सिखाया जाए। तो उसने क्या कहा कि धन्य हो वैसे तो तुम्हारे माता पिता भी, आप भी, आपका जीवन भी, लेकिन जो उधर वो जो मकड़ी दिख रही है ना, वो आपको गाली दे रही थी, जरा उसकी खबर ले लो। यह सुनकर मक्खी गुस्से से लाल हो उठी, क्योंकि मक्खी को खुद पे घमंड हो रहा था। क्या घमंड हो रहा था कि मैं ही सबसे शक्तिशाली हूँ। तो मक्खी को एकदम से गुस्सा आ गया, गुस्से से लाल हो उठी। मक्खी बोली, उस मकड़ी को तो मैं चुटकी बजाते ख़त्म कर दूँगी, देती हूँ कि उस मकड़ी को तो मैं चुटकी बजाते ख़त्म कर देती हूँ। यह कहते हुए मक्खी मकड़ी की तरफ झपटी और मकड़ी के जाले में फंस गई। कैसे गुस्से में आके लाल होके वो गुस्से में आ गई और फिर वो क्या है, मकड़ी की तरफ झपटी और मकड़ी के जाले में फंस गई। मकड़ी जाले से छूटने की ज्यों ज्यों कोशिश करती कि जैसे वो मकड़ी के जाले से छूटने की ज्यों ज्यों कोशिश करती गई त्यों त्यों और भी अधिक फंसती गई। कि जितनी उसने कोशिश की मकड़ी के जाल से छूटने की, उतनी ही वो और ज़्यादा फंसती गई। अंत में वह थक गई, लास्ट में वो थक गई, हार गई। यह देखकर लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराती हुई वहाँ से चलती बनी कि ये सब देख के, क्योंकि लोमड़ी बहुत चालाक होती है, तो ये सब देख के लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराने लगी और वहाँ से चली गई। अर्थात उसको क्या करना था, उस मक्खी को सबक सिखाना था और वो अपनी चालाकी से उस मक्खी को ऐसे बोल के कि भाई वो मकड़ी आपको गाली दे रही थी, उसकी ज़रा खबर लो ना, ऐसा बोल के उस मकड़ी के पास उस मक्खी को भेजना चाह रही थी ताकि ये मक्खी वहाँ जाके उस जाले में फंस जाए और इसका ये जो घमंड है ये चूर चूर हो जाए। इसके लेखक थे योगेश जोशी, ठीक है, इसको लिखने वाले थे योगेश जोशी, ठीक है। आई होप बहुत अच्छी लगी होगी, इंटरेस्टेड एक तरह से कहानी सी है, है ना। पढ़े पढ़ते हैं तो ऐसा मन करता है, ठीक है। और इसके प्रश्न उत्तर अपन अगले वीडियो में करते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू.